Good morning to all of you and welcome to Gyan Jyoti Ashish tutorial. तो दोस्तों आज है 3 सितंबर 2020 और 3 सितंबर 2020 से जितने भी करंट अफेयर के क्वेश्चन बन सकते हैं हम सारे इस वीडियो में कवर करने वाले हैं और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। तो सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और इस वीडियो की पूरी पीडीएफ फाइल हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम और इंस्टाग्राम का दोनों का लिंक दे दिया गया है। तो वहां से सबसे पहले आपको क्या करना है, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है और वहां से सारे वीडियो पीडीएफ फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ अगर आपको साइंस टॉप 30 का भी पीडीएफ चाहिए तो उसका भी लिंक हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर उसे भी जाके आप डायरेक्ट Telegram Group से प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और वीडियो के स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट आपसे ये भी है कि अगर आप हमारे इस चैनल कर, चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए ताकि हमारे किसी भी नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द मिलते रहे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और यहाँ पे आज के जो भी टोटल 10 क्वेश्चन होंगे वो आपके एग्जाम्स के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, और जिस भी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट निकल के आएंगे वो आपको नोट करते चलना होगा, ठीक है, क्योंकि एक्स्ट्रा फैक्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि लगभग लगभग एक क्वेश्चन से 4 या 5 क्वेश्चनों का आपको आंसर भी मिल जाता है। तो एक्स्ट्रा फैक्ट्स पर फोकस बनाए रखने के साथ साथ आपको क्वेश्चन के ऊपर भी फोकस बनाए रखना है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और यहाँ पे देखेंगे पहला क्वेश्चन आप लोग के स्क्रीन के ऊपर ये है। पहला क्वेश्चन ये कि हाल ही में आतंकवादी पीड़ित श्रीनगर में सीआरपीएफ महानिदेशक के रूप में नियुक्त होने वाली पहली महिला आईपीएस कौन बनी है। ये क्वेश्चन बिल्कुल इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैंने, मैंने आपको पर यानी हर एक वीडियो में यानी किसी न किसी वीडियो में आपको ये बताया है कि जिस भी क्वेश्चन में पहला वर्ड या पहला शब्द जुड़ जाए वो क्वेश्चन बिल्कुल आप अपने आप में बिल्कुल इंपॉर्टेंट हो जाता है और वो एग्जाम के दृष्टि से बिल्कुल और भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आप लोग के लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, जो भी आने वाला एग्जाम या पेपर हो आपके लिए, ठीक है। तो ये अभी हाल ही में बन गई हैं चारू सिन्हा। कौन बन गई हैं? चारू सिन्हा, यानी राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा, चारू सिन्हा, ठीक है। और जो चारू सिन्हा है ये आपको 1996 यानी 1996 बैच के तेलंगाना कैडर के आईपीएस ऑफिसर हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना होगा। और अब ये आतंकवादी पीड़ित श्रीनगर के सीआरपीएफ महानिदेशक के रूप में नियुक्त होने वाली ये पहली महिला आईपीएस बन गई हैं। तो इनका नाम आपको यहाँ पे याद रखना होगा, ठीक है। और यहाँ पर पहली महिला की बात कर ही रहे हैं तो जो आर श्रीरेखा है, जो आपको ऑप्शन नंबर बी में दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे आर श्रीरेखा, तो ये भी केरल की पहली महिला डीजीपी बनाई गई है। कौन? केरल की पहली महिला डीजीपी बनाई गई है आर श्रीरेखा को। तो इनका भी आपका नाम याद रखना होगा, ठीक है।
पहली महिला डीजीपी बनाई गई है और साथ साथ ये केरल की पहली महिला आईपीएस ऑफिसर भी बनी हुई है। तो ये भी दोनों आपको यहाँ पे याद रखना होगा, ठीक है। और यहाँ पे जो आपको ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है संगीता रेड्डी, जो संगीता रेड्डी है ये प्रेजेंट टाइम में फिक्की के पहली महिला अध्यक्ष बनी हुई हैं, तो इनका भी नाम आपको यहाँ पे याद रखना होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे question number two, question number two आपके स्क्रीन के ऊपर ये है और ये भी क्वेश्चन बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू आपके स्क्रीन के ऊपर ये है, हाल ही में मार्क जुकरबर्ग को पीछे छोड़ते हुए दुनिया के तीसरे सबसे अमीर व्यक्ति कौन बन गए हैं? तो ये अभी हाल ही में बन गए हैं, इनका नाम है Elon Musk. Right answer option number A हो जाएगा एलन मस्क, ठीक है। जो एलन मस्क है ये आपको स्पेस एक्स के मालिक है। किसके मालिक है? स्पेस एक्स के मालिक है एलन मस्क, तो ये भी आपको याद रखना होगा। और यहाँ पे वर्ल्ड यानी वर्ल्ड के सबसे अमीर व्यक्ति की यहाँ पे बात करें तो वर्ल्ड के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? तो इनका नाम है जेफ बेजोस, जो क्या है वर्ल्ड के सबसे अमीर व्यक्ति है, यानी सबसे पहले स्थान पर है, ठीक है। जेफ बेजोस जो कि अमेजॉन के संस्थापक हैं और इसी क्रम में दूसरे स्थान पर हैं बिल गेट्स। बिल गेट्स कौन से स्थान पर हैं? दूसरे स्थान पर हैं आपको बिल गेट्स। और तीसरे स्थान पर कौन आ गए हैं? एलन मस्क। तो ये क्रम आपको तीनों का यहाँ पे याद रखना होगा, ठीक है। थर्ड स्थान पे कौन है? एलन मस्क, ठीक है। और जो बिल गेट्स हैं ये आपको माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक हैं, ठीक है। और तीसरे स्थान पर कौन आ गए हैं? एलन मस्क, ठीक है। किसको छोड़कर? मार्क जुकरबर्ग को पीछे छोड़ते हुए दुनिया के तीसरे सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं एलन मस्क, ठीक है। और यहाँ पे जो मार्क जुकरबर्ग है ये कौन है? तो ये है फेसबुक के संस्थापक, ठीक है। किसके फेसबुक, किसके संस्थापक हैं? फेसबुक के संस्थापक है मार्क जुकरबर्ग, तो इनका भी नाम आपको याद रखना होगा, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं question number three. Question number three आपके स्क्रीन के ऊपर ये है और ये भी क्वेश्चन बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री ये है कि हाल ही में भारत के किस राज्य में पहली बार सी प्लेन सेवा शुरू किया गया है? तो ये अभी हाल ही में शुरू की गई है गुजरात में। कहाँ पे? गुजरात में, यानी राइट आंसर ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा, गुजरात में, ठीक है। और गुजरात में सी प्लेन ये एक ऐसी मतलब ये एक ऐसा विमान है जो कि पानी में भी चलता है और साथ साथ हवा में भी उड़ता है, ठीक है। और ये जो सी प्लेन सर्विस है ये अहमदाबाद के साबरमती रिवर फ्रंट से गुजरात के केवडिया कॉलोनी के जो यानी स्टैचू ऑफ यूनिटी बनी है वहां तक इसकी क्या है सर्विस प्रोवाइड प्रोवाइड कराया जाएगा। किसके द्वारा? तो ये भारत के यानी गुजरात सरकार के द्वारा, ठीक है। सी प्लेन की यहाँ पे व्यवस्था की गई है।
यदि हम यहाँ पे बात कर लेते हैं गुजरात के बारे में तो राजधानी क्या है? गुजरात की राजधानी है अहमदाबाद, ठीक है। गुजरात की राजधानी क्या है? अहमदाबाद, आपको नोट कर लेना होगा, ठीक है। अहमदाबाद क्या है? गुजरात की राजधानी है। सॉरी, अहमदाबाद नहीं, गुजरात की राजधानी गांधीनगर है, ठीक है। ये गलत थोड़ा आपको बता दिया मैंने। गुजरात की राजधानी क्या है? यहाँ पे गुजरात की राजधानी क्या है? गांधीनगर, आपको ये थोड़ा नोट कर लेना होगा, ठीक है। गुजरात की राजधानी गांधीनगर, और यहाँ जो गांधीनगर है यह हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी का निर्वाचन क्षेत्र भी है। मुख्यमंत्री हैं विजय रूपानी, गवर्नर है आचार्य देवव्रत और गुजरात उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश ये हैं जस्टिस विक्रम नाथ। तो ये भी नाम आपका याद रखना होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे four number question, question number four आपके स्क्रीन के ऊपर ये है। क्वेश्चन नंबर फोर ये है कि हाल ही में नागरिक उड्डयन महानिदेशालय ने अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों पर लगे प्रतिबंध को कब तक के लिए बढ़ा दिया गया है? तो ये बढ़ा दिया गया है तीस सितंबर तक। कब तक? तीस सितंबर तक बढ़ा दिया गया है, ठीक है। तो सबके दिमाग में ये बातें चल रही है कि सारी ट्रेन कब चलेगी, इंटरनेशनल फ्लाइटें कब उड़ान भरेगी। तो देखिए कोविड नाइन्टीन जिस प्रकार से यानी यानी दिन प्रतिदिन आंकड़ा बढ़ते जा रहा है कोविड नाइन्टीन का, और वैसे भी पूरे विश्व में कोविड नाइन्टीन के मामले में भारत का स्थान कौन सा है? तो भारत का स्थान है थर्ड, ठीक है। और भारत कौन से स्थान पर है? तीसरे स्थान पर है। पहले स्थान पर कौन है? पहले स्थान पर है आपको यूएसए, और दूसरे स्थान पर कौन है? तो दूसरे स्थान पर है आपको ब्राजील। तो ये चीज आपको यहाँ पे आंकड़ा नोट कर लेना होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे five number question, question number five आपके स्क्रीन के ऊपर ये है कि हाल ही में जनरल इंश्योरेंस कॉरपोरेशन इंडिया के नए निदेशक के रूप में कौन नियुक्त किए गए हैं? यहाँ पे क्या है कि ये क्वेश्चन बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये अभी हाल ही में बन गए हैं Atanu Kumar Das. Right answer option number यहाँ पे ए हो जाएगा, अतनु कुमार दास, ठीक है। यदि यहाँ पे हम बात कर लेते हैं सबसे पहले जनरल इंश्योरेंस कॉरपोरेशन इंडिया के बारे में, ठीक है, जनरल इंश्योरेंस कॉरपोरेशन इंडिया के बारे में, तो जो ये इसकी स्थापना कब की गई थी, सबसे पहले बात कर लेंगे इसकी स्थापना कब की गई थी। तो इसकी स्थापना 22 नवंबर 1972 में की गई थी। कब की गई थी? 22 नवंबर 1972 में इसकी स्थापना की गई थी और इसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है, ठीक है। और यहाँ पे दूसरे ऑप्शन को डिस्कस करते हैं, जैसे यहाँ में जो अश्वनी भाटिया है, जो आपको ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है अश्वनी भाटिया, तो ये बनाए गए हैं एसबीआई के नए एमडी। कौन?
एसबीआई के यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के नए एमडी बनाए गए हैं। और इसी क्रम में जो विनय टोन्स है, विनय टोन्स, तो ये बनाए गए हैं एसबीआई म्यूचुअल फंड के नए एमडी और सीईओ। जबकि जो पीसी कांडपाल जो ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है, ये बनाए गए हैं SBI mutual fund, sorry SBI नहीं, एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के नए एमडी और सीईओ बनाए गए हैं पीसी कांडपाल। तो ये आपको तीनों ऑप्शन याद रखना होगा, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं six number question. Question number six आपके स्क्रीन के ऊपर ये है कि हाल ही में the big thirst of title Liu किताब किसके द्वारा लिखी गई है? ये भी क्वेश्चन बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये लिखी गई है करण जौहर के द्वारा। Right answer option number A हो जाएगा, करण जौहर के द्वारा, ठीक है। तो देखिए कुछ समय पहले ही इन्होंने दो बच्चों को गोद लिया था जिनकी देखभाल देखभाल वे स्वयं कर रहे थे। तो उनकी पर, उन्हीं पर यानी उन दोनों बच्चों पर ही बेस्ट ये है किताब जिसका नाम है the big thirst of title Liu. इस किताब का आपको नाम याद रखना होगा क्योंकि एग्जाम्स में इस किताब का नाम भी पूछा जा सकता है, ठीक है। और ये इस किताब को किसने लिखा है? तो ये लिखा गया है करण जौहर के द्वारा। नेक्स्ट देख लेते हैं question number seven. Question number seven आपके स्क्रीन के ऊपर ये है और ये भी क्वेश्चन बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन, सेवन ये है, हाल ही में हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड के नए सीएमडी ये कौन बनाए गए हैं? तो ये अभी हाल ही में बन गए हैं, इनका नाम है Hemant Khatri. Right answer option number A हो जाएगा, हेमंत खत्री, ठीक है। और हेमंत खत्री ये किनका स्थान लिया है? तो ये स्थान लिया है शरद बाबू का। शरद बाबू का इन्होंने स्थान ले लिया है हेमंत खत्री ने, ठीक है। तो आपको बता दूं कि जो यहाँ पे सबसे पहले हम किसके बारे में बात करेंगे, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम हिंदुस्तान, हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड के बारे में, ठीक है। हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड के बारे में यहाँ पे बात करेंगे तो इसकी स्थापना 22 जून 1941 में की गई थी। कब की गई थी? 22 जून 1941 में इसकी स्थापना की गई थी और इसका हेडक्वार्टर आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में, ठीक है, विशाखापट्टनम में स्थित है इसका हेडक्वार्टर, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं question number eight. Question number eight आपके स्क्रीन के ऊपर ये है कि हाल ही में प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बन गए हैं? तो ये अभी हाल ही में बन गए हैं, इनका नाम है Aveek Sarkar. Right answer option number A हो जाएगा, अवीक सरकार, ठीक है। और अवीक सरकार ये किनका स्थान लेंगे? तो ये लेंगे विजय कुमार चोपड़ा का। किनका स्थान लेंगे? विजय कुमार चोपड़ा का इन्होंने स्थान लिया है, ठीक है।
और यहाँ पे सबसे पहले हम बात करेंगे प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के बारे में, ठीक है। जो प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया है इसके बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। तो भारत की सबसे बड़ी समाचार एजेंसी है, इसकी स्थापना हुई थी 27 अगस्त 1947 में। कब की गई थी? 27 अगस्त 1947 में इसकी स्थापना की गई थी, जब हमारा भारत आज़ाद हुआ था, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में ही स्थित है। कहाँ पे स्थित है? नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर स्थित है। और इसी के नए अध्यक्ष बन गए हैं Aveek Sarkar. Right answer option number A हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे nine number question, question number nine आपके स्क्रीन के ऊपर ये है। हाल ही में सीबीडीटी के अध्यक्ष का कार्यकाल छह महीनों के लिए बढ़ाया गया है, इनका नाम क्या है? ठीक है, तो इनका नाम है Pramod Chandra Modi. Right answer option number यहाँ पे ए हो जाएगा, प्रमोद चंद्र मोदी, ठीक है। यदि यहाँ पे हम बात कर लेते हैं सबसे पहले सीबीडीटी के बारे में, ठीक है, तो यहाँ पे इसके फुल फॉर्म क्या होती है, क्योंकि आपके एग्जाम्स में ज़्यादातर फुल में फुल फॉर्म भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसकी फुल फॉर्म बनती है central board of direct tax, ठीक है। और इसी, और इसी के अध्यक्ष हैं प्रमोद चंद्र मोदी। इनका कार्यकाल अगले छः महीनों के लिए बढ़ा दिया गया है। और कार्यकाल बढ़ाने के बाद फिर यानी यहाँ पे सबसे पहले हम बात कर ले कार्यकाल बढ़ाने के बारे में बात करते हैं कि किसका इसका और कार्यकाल बढ़ाया गया है। तो जो अजय त्यागी हैं, आपको यहाँ पे ऑप्शन नंबर में तो नहीं दिख रहा होगा, लेकिन जो अजय त्यागी हैं इनका कार्यकाल 18 महीनों के लिए बढ़ा दिया गया है और ये सेबी के चेयरमैन हैं, ठीक है। तो ये भी आपको नोट कर लेना होगा। नेक्स्ट देख लेते हैं question number ten. Question number ten आपके स्क्रीन के ऊपर ये है और ये भी क्वेश्चन बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन ये है कि हाल ही में लोकसभा के नए सचिव कौन नियुक्त किए गए हैं? किसके? लोकसभा के नए सचिव कौन नियुक्त किए गए हैं? तो ये अभी हाल ही में नियुक्त बन गए हैं, इनका नाम है उत्पलन कुमार सिंह, ठीक है। Right answer option number A हो जाएगा, उत्पलन कुमार सिंह, ठीक है। और उत्पलन कुमार सिंह ये 1986 यानी उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ छियासी बैच के रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर है। ये भी आपको नोट कर लेना होगा, रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर है और अब यही बन गए हैं लोकसभा के नए सचिव के रूप में, Utpal Kumar Singh. Right answer option number A हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे कल का सवाल हमारे पास था, कल का सवाल ये था कि हाल ही में किस राज्य ने अपनी पहली समुद्री एम्बुलेंस जिसका नाम है प्रतीक्षा की शुरुआत की है? तो यहाँ पे सबका बहुत अच्छा प्रयास रहा। Right answer option number A हो, सॉरी डी हो जाएगा, केरल में इसकी शुरुआत की गई है। और आज का समय हमारे पास जो सवाल है ये भी बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। आज का सवाल ये कि हाल ही में जनरल इंश्योरेंस कॉरपोरेशन इंडिया के नए निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो फटाफट राइट आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, all the best, thank you.